आज हम पढ़ेंगे, लिखा हुआ है कि इकाई ग्यारह वाणिज्य गणित, ठीक है। तो इसमें हम क्या पढ़ेंगे, देखो यहाँ पढ़ेंगे अभ्यास क्या है ग्यारह ए, लिखा हुआ है कि किसी धन का दो वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज से मिश्रण कितना हो जाता है चौबीस सौ, तथा तीन वर्ष में मिश्रण कितना हो जाता है पच्चीस सौ बीस हो जाता है, तो वार्षिक ब्याज दर होगी। हमें वार्षिक ब्याज दर निकालनी। तो हमारे पास क्या क्या दिया गया है, हमारे पास एक चक्रवृद्धि ब्याज से मिश्रण, मिश्रण दिया गया, ये दिया गया है मिश्रण, ठीक है, मिश्रण दिया गया है, मिश्रण क्या दिया है, ये दिया गया, कितना दिया गया हमारे पास चौबीस सौ रुपए। फिर हमारे पास देखो मिस क्या नाम हमारे पास ए दिया गया, अब हमारे पास क्या नाम मूलधन कितना दिया गया, कितना चौबीस सौ रह के कितना हो जाता है ये पच्चीस सौ, तो मतलब ये हमारा प्रिंसिपल है पी ए, ठीक है। अब हमारे पास ए कितना हो जाता है, ए मिश्रण कितना हो जाता है हमारा, ए हो जाता है हमारा कितना हो जाता है पच्चीस सौ बीस रुपए हो जाता है। अब हमारे पास कह रहा है कि तीन वर्ष में, मतलब समय कितना दिया है, एन बराबर कितना दिया है तीन वर्ष में मिश्रण इतना हो जाता है, मतलब यहाँ किसी धन का दो वर्ष में चक्रवृद्धि इतना हो जाता है, और तीन वर्ष में मिश्रण, मतलब क्या है कि तीन में से दो घटा देंगे, कितने वर्ष का रह जाएगा ये एक वर्ष का रह जाएगा, कितने वर्ष का रह जाएगा एक वर्ष का रह जाएगा। तो हमसे पूछ रहा है दर, आर पूछ रहा है, आर हमारी क्या होगी, सिंपल सी बात है। तो हमारा फार्मूला हम जानते हैं, क्या जानते हैं, ए बराबर पी कोष्टक वन प्लस के आर बटे सौ पावर एन, एन मतलब कितने साल का निकालना, कितना एक वर्ष का। ए हमारे पास कितना दिया गया मिश्रधन चौबीस से लेकर के तीन वर्ष में कितना मिश्रधन हो जाता है पच्चीस सौ, मतलब ए हमारा कितना है, हमारे पास ए कितना हो जाएगा यहाँ पे देखो मिश्रण कितना हो जाएगा पच्चीस सौ बीस, अब पी प्रिंसिपल कितना हमारा चौबीस सौ रुपए थे, चौबीस से कितना हो गया पच्चीस सौ बीस हो गया, ठीक है। तो हमारे पास पी कितना हो गया चौबीस रुपए, तो वन प्लस के आर कितनी है वही हमें क्या निकालनी है, निकालनी है आर बटे सौ, और समय कितना दिया एक वर्ष के, दो से लगे तीन हो जाता मतलब क्या तीन में से एक हो जाता, मतलब कितने के लिए एक वर्ष के लिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे इसको, अब हमें क्या करना है समय निकालना है, तो हम क्या करेंगे इसको इधर ले आएंगे, तो क्या हो जाएगा पच्चीस सौ बीस बटे चौबीस बराबर क्या हो जाएगा वन प्लस के आर बटे सौ, क्योंकि एक वर्ष का। अब इससे देखो हम क्या करेंगे, इसको हम काट लेंगे, देखो यहाँ पे हम जीरो से जीरो कट गया, आप काटना चाहो तो देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ से छह से यहाँ से काट लो, देखो दो एकम दो, दो दूनी चार जीरो, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो छक्के बारह, ठीक है। फिर दो से फिर काट लो, दो छक्के बारह जीरो, दो छक्के बारह, दो तीन छः, ठीक है। अब देखो तीन से कट जाएगा, तीन दूनी छः और तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, क्या रहेगा इक्कीस बटे बीस बराबर। अब यहाँ पर देखो वन प्लस के आर बटे सौ कर लो, ठीक है। अब हम क्या करेंगे एक इधर ले जाएंगे तो क्या जाएगा यहाँ पे देखो इक्कीस बटे बीस एक इधर ले आए माइनस के वन बराबर आर बटे सौ रह गया, लासा ले लेंगे कितना आ जाएगा बीस, तो इक्कीस माइनस के बीस बराबर आर बटे सौ।
ठीक है, अब सौ रह गया, यहाँ क्या बचेगा, एक बटे बीस बराबर आर बटे सौ, कैंची का गुणा कर देंगे तो क्या हो जाएगा, आर बराबर हो जाएगा सौ बटे बीस, बीस पंजे सौ, आर का मान कितना आ गया पांच, यही निकालना था। तो हमारे पास आर का आंसर क्या आ गया, आर बटे पांच आ गया। तो अब दर कितनी निकल आई, पांच परसेंट। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे आर बराबर, ये आंसर बी वाला हमारा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। कोई भी डाउट हो तो उसको पूछ लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, कह रहा है कि यदि ब्याज तिमाही संयोजित किया जाए तो आठ परसेंट वार्षिक ब्याज की दर के रूपांतरण में सही विकल्प होगा। देखो हमारे पास क्या कह रहा है, जो दर दे रहा है, दर हमारे पास क्या दे रहा है, दर बराबर दे रहा है आठ परसेंट, किसमें दे रहा है हमारे पास, वार्षिक ब्याज की दर से। ये कितना क्या दिया हमारे पास, वार्षिक का दिया गया। मगर हमसे क्या करें, दर रूपांतरण सही विकल्प होगा। और हमें पूछ कितने में रहा है, तिमाही में, ये कितने में दिया है, वार्षिक में, पूछ किसमें रहा है, तिमाही में। तो तिमाही निकाल लेंगे तो क्या हो जाएगा, आठ गुणे तिमाही, एक वर्ष में कितनी होती है, चार तीन बारह, मतलब क्या है वन बाई फोर, तो चार दूनी आठ बराबर कितना आ जाएगा ये दो परसेंट। तो हमारे पास यही वाला आंसर हो जाएगा। क्या आ जाएगा आंसर, ये सी वाला। तो तीसरे नंबर पर जो ऑप्शन है हमारे पास ये सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, दो परसेंट निकल के आ जाएगा। ठीक, इस तरह से कर देंगे। एक वर्ष में कितनी होती है तिमाही, तीन चौके बारह, चार होती हैं। अब हमारा मुझसे क्या पूछ रहा है, ये तिमाही तो एक बटे चार हो गया, वार्षिक था हमारे पास एक बटे चार कर दिया, चार दूनी आठ कर दिया, तो दो हमारे परसेंट आ गया। कोई दिक्कत हो पूछ लेना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि नीचे दिए गए दो समूह हैं, ए और बी दिए गए। ए में प्रश्न है, बी समूह के उत्तर का क्रम बदल कर दिए गए, तो सही उत्तर चुनाव कीजिए। प्रथम समूह दिया गया, द्वितीय चुनाव दिया। कह रहे एक वर्ष में तिमाही की संख्या अभी हमने निकाली थी, एक वर्ष में जो तिमाही की संख्या होती है वो कितनी होती है, चार अभी निकाली थी, तो हमारे पास इसका ऑप्शन ए का क्या हो जाएगा आंसर, ये चार हो जाएगा। ठीक है, तीन चौकू बारह मतलब चार। फिर कह रहा है कि दस परसेंट छमाही की ब्याज की दर से छमाही ब्याज के रूपांतरण, अब छमाही पूछ रहा है तो एक वर्ष में छमाही कितनी होती है, दो होती है, क्योंकि छह छह बारह होता है। तो यहाँ पे इसका क्या हो जाएगा, इसका इसका ये हमारा क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, रह जाएगा दो पंजे दस मतलब पांच। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, बी का ये वाला ऑप्शन हो जाएगा, तो बी वाले ऑप्शन क्या हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा पांच परसेंट। ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात। आप हमारे से क्या कह रहा है कि तीन वर्ष में होने वाली छमाही का रूपांतरण की संख्या होगी, तीन वर्ष में पूछ रहा है, तो तीन वर्ष में क्या हो जाएगा, देखो तीन वर्ष में छमाही कितनी हो जाएगी, देख लो। तो हमारे पास छमाही देखो तीन वर्ष में पूछ रहा है, छमाही देखो कितनी हो जाएगी, एक वर्ष में दो। अब हमसे क्या करें, तीन वर्ष में होने वाली छमाही का रूपांतरण की संख्या पूछ रहा है। ठीक है, तो हमारे पास कितने हो जाएंगे, एक वर्ष में दो, दो तिया छह, तो इसका कितना हो जाएगा, छह आंसर हो जाएगा। फिर कह रहा है, क्या कह रहा है हमसे कि आधे वर्ष के लिए ब्याज की दर पांच परसेंट, तो ब्याज की ब्याज की दर से क्या कितनी हो जाएगी। तो देखो छमाही हमारा क्या कह रहा है, आधे वर्ष के लिए मतलब छमाही पूछ रहा है, पांच है तो कितनी रह जाएगी हमारी, ये ढाई रह जाएगी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आधी।
ठीक, इस तरह से आंसर इसके हो गए। कोई दिक्कत हो तो उसको कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमसे, कह रहा है कि अगर सौ का दस परसेंट वार्षिक की दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज में निकालना है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। मूलधन हमारा कितना दिया है, यहाँ लिखेंगे मूलधन, मूलधन हमारा क्या है, पी बराबर कितना दिया गया है, सौ रुपया दिया गया है, ठीक है। अब अब हमारे पास दर कितनी दी गई, आर बराबर कितनी दी, दस परसेंट दी गई है। और समय हमारे पास एन बराबर कितने है, दो वर्ष दिया गया है। हमें मालूम है क्या निकालना, चक्रवृद्धि। चक्रवृद्धि ब्याज का फार्मूला क्या होता है, हमारे पास फार्मूला होता है चक्रवृद्धि ब्याज वाला, चक्रवृद्धि ब्याज का फार्मूला होता है, देखो चक्र वृद्धि किसका पूछा, ब्याज पूछ रहा, तो पहले क्या निकालेंगे, चक्रवृद्धि मिश्र धन निकालेंगे। यहाँ क्या निकालेंगे, मिश्र धन। मिश्र धन मतलब ए बराबर निकालेंगे पी कोष्टक वन प्लस के आर बटे सौ पावर एन। तो ए निकालना है, तो मिश्र धन निकलेगा, ब्याज निकल ही आएगा हमारे पास। तो पी कितना दिया गया, सौ दिया गया, वन प्लस के आर कितना दिया गया, दस दिया गया बटे सौ, एन कितना दिया गया, दो दिया गया, एक जीरो से एक जीरो कट गया, तो क्या हो जाएगा ए बराबर सौ, यहाँ क्या हो जाएगा दस एक ग्यारह, ग्यारह बटे दस दो बार, तो यहाँ लिखेंगे सौ गुणे ग्यारह बटे दस गुणे ग्यारह बटे दस, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो देख जीरो से एक जीरो कट गया, एक जीरो से एक जीरो कट गया, ग्यारह ग्यारह में क्या आ गया एक सौ इक्कीस। ये क्या निकल के आया, मिश्र धन निकल के आया। हमेशा याद रखना ये क्या निकल के आया, मिश्र धन। तो यहाँ लिख देंगे, तो मिश्र धन कितना हो गया हमारे पास एक सौ इक्कीस। अब हमें निकालना क्या है, ब्याज। तो लिखेंगे यहाँ पे चक्रवृद्धि ब्याज बराबर, चक्र वृद्धि ब्याज बराबर क्या होता है, मिश्र धन में से घटा दो मूलधन, तो लिख दो तो क्या हो जाएगा मिश्र धन माइनस के मूलधन। तो मिश्र धन कितना आया था एक सौ इक्कीस, मूलधन कितना लगा था हमारा पास सौ रुपए लगा था, तो बराबर कितना आ गया इक्कीस रुपए। यही क्या आ जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। ठीक है, इक्कीस रुपए इसका आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, कह रहा है कि पांच सौ का पंद्रह परसेंट ब्याज की दर से एक वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज साधारण ब्याज में अंतर बताइए। ठीक है, हमारे पास पी किया था दिया गया पांच सौ, पांच सौ रुपए। ठीक, अब वार्षिक ब्याज की दर दिया गया कितना दिया, आर बराबर कितना दिया पंद्रह परसेंट दिया गया। अब एक वर्ष के लिए पूछा हमसे, तो एन बराबर क्या दिया गया एक वर्ष, सीधी बात है। तो पहले क्या निकालेंगे चक्रवृद्धि ब्याज, फार्मूला होता है चक्रवृद्धि ब्याज ए बराबर होता है पी कोष्टक वन प्लस के आर बटे सौ पावर एन। तो ए निकालना है हमारे पास, पी कितना दिए गए पांच सौ, वन प्लस के आर हमारे पास कितना दिए गए पंद्रह बटे सौ, अब पावर कितनी दी गई है एक वर्ष का है तो एक लगा देंगे, तो क्या हो जाएगा पांच सौ, अब ये कितना हो सौ एकम सौ और पंद्रह कितना हो जाएगा एक सौ पंद्रह ठीक है, एक सौ पंद्रह हो गया। तो इसमें क्या हो गया हमारे पास, देखो यहाँ पे कितना हो गया, एक सौ एक कितना हो गया, एक सौ पंद्रह बटे सौ। अब हम क्या करेंगे, देखो जब एक सौ पंद्रह हो गया, जरा देखें यहाँ पे, तो दो जीरो दो जीरो कट गए, पांच का गुणा करेंगे पचम पच्चीस, पांच एकम पांच, पांच दो सात, पांच एकम पांच, कितना आ गया, पांच सौ पचहत्तर आ गया। ये हमारा क्या आ गया, ए आ गया, मिश्रधन आ गया। ठीक है, अब ए बराबर इतना आ गया, मगर हमसे क्या पूछा, ब्याज पूछ रहा है, तो हमारे पास मालूम ब्याज बराबर क्या होता है, ब्याज बराबर होता है ए माइनस के पी। तो ए हमारा कितना आ गया, पांच सौ पचहत्तर, पी हमारा कितना था, पांच सौ रुपया था, तो कितना आ गया, पचहत्तर रुपया। ठीक, ब्याज हमारा कितना आ गया, पचहत्तर रुपया। ये हमने किससे लगाया, चक्रवृद्धि ब्याज से। अब हम किससे लगाएंगे, साधारण ब्याज से। तो साधारण ब्याज का फार्मूला क्या होता है, देखो साधारण ब्याज बराबर फार्मूला होता है मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे सौ। तो मूलधन हमारे पास कितना है, पांच सौ रुपए। दर कितनी है हमारे पास, पंद्रह परसेंट। समय कितना, एक वर्ष बटे सौ, दो जीरो दो जीरो पंद्रह पना पचहत्तर, कितना आ गया, पचहत्तर रुपए। ठीक है, ये ब्याज आ गया। अब कह रहा है कि चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में अंतर क्या होगा, तो कोई अंतर नहीं होगा। यहां लिख देंगे कोई अंतर नहीं होगा। ठीक है, एक अंतर हो गया। ठीक है, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत हो ही नहीं सकती है। ठीक है, दोनों से आंसर बिल्कुल सेम आया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा है कि कोई धन छह बारह परसेंट की ब्याज की ब्याज की दर से एक वर्ष के लिए दिया जाता है, यदि ब्याज पर प्रति छमाही दी हो तो तिमाही की ब्याज की दर बताइए। बहुत अच्छा। तो वार्षिक दर हमारे पास कितना है, देखो जरा समझो यहाँ पे, वार्षिक जो दर है हमारी कितनी है, बारह परसेंट। मगर हमसे क्या पूछ रहा है, तिमाही पूछ रहा है, तो लिखो तिमाही दर बराबर बारह परसेंट हमें बताया। तिमाही कितना होता है एक वर्ष में, चार होते हैं, तो चार तियो बारह, तो कितना आ गया, तीन परसेंट। कोई दिक्कत वाली बात हो वो बता देना। यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, तिमाही कितनी दी, तीन परसेंट तिमाही दिया जाएगा पर, पर तिमाही। ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि ये दो हजार रुपए का दस परसेंट ब्याज की दर से डेढ़ वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात किया जी। अगर ब्याज कैसा हो, तिमाही छमाही समझ तो इसमें तिमाही नहीं पूछा, इसमें छमाही पूछा, तो मूलधन कितना हो गया, इसमें पहले मूलधन कितना हो गया, पी बराबर कितना लगाया हमने, दो हजार रुपए लगाए। तो दर कितना पूछ रहा है, आर बराबर कितना आ गया, दस परसेंट आ गया। अब, अब समय कितना पूछ रहा है, अब कह रहा है कि दस, दस परसेंट किसके ब्याज की ब्याज की दर से हो रहा है, हमारा हमें लगाना क्या है, छमाही लगाना है, ठीक है। छमाही में क्या हो जाएगा, ये आधा, ये क्या, क्या हमारे पास है, वार्षिक है, बात समझना यहाँ पे। हमें लगाना क्या है, छमाही, तो छमाही क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखो छमाही में क्या हो जाएगा, ये दस का क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा, कितना रह जाएगा, पांच परसेंट रह जाएगा। ये क्या लग रहा है हमारा, छमाही लग रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब ऐसे क्या है, डेढ़ वर्ष का वार्षिक वर्ष, अब क्या है समय, समय पूछा है तो समय बराबर हमारे पास कितना लग रहा है, डेढ़ वर्ष, ठीक है। अब डेढ़ वर्ष में कितना होगा छमाही, एक वर्ष में दो होती है तो हमारे पास क्या हो जाएगा, डेढ़ वर्ष में कितनी हो जाएंगी, तीन छमाही हो जाएंगी, कितने हो जाएंगी, तीन छमाही। कोई दिक्कत वाली बात है नहीं कि छह, एक साल में कितनी दो होती है, डेढ़ वर्ष में तो कितनी हो जाएंगी, छह छमाही हो जाएंगी। तो हमारे पास क्या पूछा है, तो हमसे पूछा चक्रवृद्धि ब्याज। चक्रवृद्धि ब्याज का फार्मूला में मालूम, ए बराबर पी कोष्टक वन प्लस के आर बटे सौ की पावर एन। तो पी कितना लग रहा है हमारे पास, दो हजार रुपए, वन प्लस के आर कितना लग रहा है हमारे पास, पांच परसेंट, सीधी बात छमाही लग रहा है सौ। अब कितने लगी है, तीन के लिए लग रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। तो पांच से काट देंगे, पांच एकम पांच, पांच दस, तो क्या हो जाएगा, दो हजार गुणे बीस एक इक्कीस बटे बीस गुणे इक्कीस बटे बीस गुणे इक्कीस बटे बीस, कोई दिक्कत, तीन जीरो ये कट गए, दो से ये कट गया, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। अब जरा यहाँ पे देखें, अब इसका गुणा करेंगे तो हमारे पास गुणा कितना आ जाएगा आंसर में, ठीक। अब फिर इसमें क्या करेंगे हम, दो का इसमें चार का इसमें कर देंगे, तो देखो इक्कीस इक्कीस में कितना होता है, चार सौ इकतालीस, ठीक है। अब इक्कीस का और कर दें तो क्या हो जाएगा, एक चार चार गुणे दो एकम दो, दो चौकू आठ, दो चौकू आठ, तो एक छः आठ चार बारह, बानवे इकसठ, ठीक है, कितना आ गया, यहाँ आप लिखेंगे बानवे इकसठ बटे दो दूनी चार, चार का इसमें क्या कर देंगे हम, भाग दे देंगे। तो देखो चार का हम भाग देंगे, क्या हो जाएगा, चार दूनी आठ बटे बचे एक, चार, और चार दूनी चार तीन बारह। अब यहाँ फिर करेंगे चार एकम चार बचे दो और चार पंजे बीस, चार पंजे बीस। अब यहाँ के फिर बचा चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, इतना आ जाएगा आंसर, ठीक है, इतने रुपए आ गया, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। फिर हमसे क्या पूछ रहा है, अब हमसे ब्याज पूछ रहा है, तो लिखेंगे यहाँ पे ये हमारा क्या निकल गया, ए बराबर आ गया। तो ब्याज बराबर हम जानते हैं, क्या जानते हैं, ब्याज बराबर क्या होता है, ए माइनस के पी। तो ए हमारा कितना निकल गया है, तेईस पंद्रह पॉइंट पच्चीस, ठीक है। अब घटाएंगे कितने इसमें, पी कितना लग गया था, दो हजार रुपए, तो दो हजार लगा देंगे इसमें, हटा देंगे, तो हमारे पास क्या बच जाएगा, देख लो, यही बच जाएगा तीन सौ पंद्रह पॉइंट पच्चीस, तीन सौ पंद्रह पॉइंट पच्चीस, यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कोई दिक्कत हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि साढ़े बारह परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से कितने वर्ष में छह सौ चालीस मिश्रण आठ सौ आठ दस रुपए हो जाएगा, ठीक। पी हमारे पास कितना दिया गया है, छह सौ चालीस रुपए, ठीक है। अब मिश्रधन ए कितना दिया गया है, देखो ए बराबर दिया गया आठ सौ दस रुपया। अब दर हमारे पास क्या दिया गया, साढ़े बारह परसेंट, मतलब बारह चौबीस पच्चीस बटे दो परसेंट किसकी, वार्षिक, ये याद रखना वार्षिक दिया गया है, ठीक है। तो फार्मूला हमारे पास है क्या, ए बराबर पी कोष्टक वन प्लस के आर बटे सौ पावर एन। तो ए का मामला कितना दिया गया हमें मालूम आठ सौ दस है, पी कितना दिया है छह सौ चालीस दिया है, वन प्लस के। अब हमें हमारे पास क्या लग रहा है, पच्चीस बटे दो लगा देंगे सीधे, पच्चीस बटे दो और गुणे सौ। और एन कितना लग रहा है, एन कितना लग रहा है ये देखो जरा, एन हमें पता करनी है क्योंकि हमें अभी समय नहीं पता है, ठीक है। तो यहाँ कितना हो जाएगा देखो, यहाँ पे हम करेंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस चौकू सौ, चार दूनी आठ, तो यहाँ जे आ जाएगा एक बटे छह सौ चालीस बराबर चार दूनी आठ एक नौ, नौ बटे आठ पावर एन है ये हमारी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, जीरो जीरो कट गया। अब ये कितना हो गया, नौ बटे आठ का ये होल स्क्वायर बराबर नौ बटे आठ, तो एन बराबर कितना आ गया हमारे पास, दो वर्ष। तो एन बराबर हमारा आ गया दो वर्ष, कोई दिक्कत। जब दो वर्ष आ गया तो हम क्या हो जाएगा, दो वर्ष हमसे पूछा ही था कि इतनी दर से कितने वर्ष में, तो हमारा वर्ष निकल आया दो वर्ष, इतना हो जाएगा, ठीक है। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत हो पूछ लेना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, कह रहा है कि इक्यावन बीस का साढ़े बारह परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से अगर आधे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज बताइए, जबकि ब्याज कैसे हो, तिमाही हो, ठीक है। तो मूलधन हमारा कितना देखो, मूलधन क्या है, पी बराबर कितना दिया गया हमारे पास, इक्यावन बीस रुपए, ठीक है। अब दर कितनी पूछिए, दर हमारे पास कितनी है, साढ़े बारह परसेंट, ठीक है। अब कैसा पूछा है ये, ब्याज की ब्याज की दर से बताइए, जब तिमाही हो तो साढ़े बारह परसेंट लगेगा, ठीक है, तिमाही लगेगा मतलब चार लगेगा, ये क्या हो जाएगा हमारा, तिमाही आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। अब समय कितना पूछा है, समय आधा वर्ष है, तो समय बराबर कितना है, समय एन बराबर क्या है, आधा वर्ष, और इसमें तिमाही कितनी हो जाएंगी, एक बटे दो गुणे चार, तो दो दूनी चार बराबर दो तिमाही, तिमाही कितनी निकल आएंगे, दो तिमाही, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, ठीक है। दो दूनी चार, दो तिमाही आएंगे, आधे वर्ष में क्या है, दो तिमाही हो, तीन दूनी छह, तो यहाँ पे क्या लिखा है, ए बराबर पी कोष्टक वन प्लस के आर बटे सौ और एन। तो ए हमारे पास कितना दिया गया, पी हमारे पास कितना दिया, इक्यावन बीस, वन प्लस के आर हमारे पास दिया गया साढ़े बारह बटे चार गुणे सौ और एन कितना दिया गया, दो, तिमाही है इसलिए, ठीक है। तो देखो एक जीरो से एक जीरो बढ़ गया, एक सौ पच्चीस अट्ठे एक हजार और चार, और यहाँ कितना आठ सौ को बत्तीस, तो यहाँ आया इक्यावन बीस गुणे आठ सौ को बत्तीस और एक तैतीस बटे बत्तीस, दो बार है, तो इक्यावन बीस गुणे तैतीस बटे बत्तीस गुणे तैतीस बटे बत्तीस, ठीक है। अब कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, देखो काटना चाहो चार से कट जाएगा, कैसे कटेगा देखो जरा यहाँ पे समझेंगे हम क्या करेंगे। देखो यहाँ क्या होगा, चार, चार अट्ठू बत्तीस, चार एकम चार बचा एक, चार दूनी आठ, अब आठ तीन ग्यारह और चार अट्ठू बत्तीस जीरो, ठीक है। अब आठ से काटना चाहो तो आठ से भी कट जाएगा, कैसे, आठ एकम आठ, आठ चार बारह और आठ छह अड़तालीस जीरो। अब यहाँ पे क्या जाएगा, सोलह एकम सोलह, सोलह दूनी बत्तीस और दो से काट दें तो पंजे दस, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं है। अब तैतीस गुणा तैतीस करेंगे तो तैतीस तिया निन्यानवे, अब तैतीस तिया निन्यानवे और नौ कितना हो गया, एक सौ आठ, कोई दिक्कत। अब पांच ये था, पांच एक गुणा हो जाएगा इसमें, तो क्या हो जाएगा, पाँच नेम पैंतालीस और पांच अट्ठू चालीस और चार चवालीस, पांच एकम पांच, कोई दिक्कत, चौवन पैंतालीस आ गया। ये हमारा क्या आ गया, ए बराबर आ गया। अब हमसे पूछा क्या है, ब्याज पूछा है, तो हम जानते हैं, तो ब्याज बराबर क्या हो जाएगा, ए माइनस के पी। ए हमारे पास क्या है, चौवन पैंतालीस, अब माइनस के कितना आया, पी कितना था, इक्यावन बीस, हम घटा देंगे तो पांच के पांच पांच, ठीक है, और चार में से दो गए दो, और चार में से एक गया तीन, तीन सौ पच्चीस रुपए। यही हमारा क्या हो जाएगा, यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा। यही आंसर पूछा था, ठीक है। कोई दिक्कत हो वो पूछ लेना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा है कि किस ब्याज की ब्याज की दर से चार हजार रुपए नौ माह में इतने रुपए चक्रवृद्धि ब्याज की दर से हो जाएंगे, ब्याज की ब्याज की तिमाही संयत होता है, ठीक है। तो पी हमारे पास दिया गया, पी बराबर कितना दिया गया, चार हजार रुपए, ठीक है। अब ब्याज कितना पूछा, ब्याज दिया गया हमारे पास, ब्याज दिया गया चक्रवृद्धि ब्याज कितना दिया, छह सौ तीस दिया गया, ठीक है। तो हम क्या निकालेंगे, ब्याज दिया गया खाली, ये चक्रवृद्धि ब्याज क्या दिया गया, चक्रवृद्धि ब्याज। मगर हमारे पास क्या चाहिए, मिश्रधन चाहिए। कितना चक्रवृद्धि ब्याज दिया, छह सौ तीस पॉइंट पचास। हमें निकालना क्या है, मिश्रधन। तो मिश्रधन के लिए क्या करना पड़ेगा, मिश्रधन के लिए हमारे पास क्या करना पड़ेगा, इसको मिश्रधन ए निकालने के लिए क्या जोड़ना पड़ेगा, मूलधन प्लस के ब्याज। तो मूलधन कितना है, चार हजार रुपए, और प्लस के कितना है, छह सौ तीस पॉइंट पचास। तो जोड़ दो कितना हो जाएगा, चालीस छह छियालीस तीस पॉइंट पचास रुपए, ठीक है।
अब समय कितना दिया गया है, नौ माह, ठीक, एन बराबर क्या दिया है, नौ माह। अब हमारे पास तिमाही संयुक्त होता है तो क्या हो जाएगा, तीन रह जाएगा, सीधी बात है, तीन तुरका नौ, तो क्या जाएगा, तीन तिमाही आ जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, ठीक है। अब आर पूछा है, निकाल लो भैया, तो सिंपल सी बात, फार्मूला में जानते हैं क्या होता है, ए बराबर पी कोष्टक वन प्लस के आर बटे सौ और एन। तो ए कितना दिया गया हमारे पास, ए देखो, ए हमारे पास कितना आ गया, अभी जोड़ के लाए थे हम लोग छियालीस तीस, तो छियालीस तीस पॉइंट पचास, और पी कितना दिया गया हमारे पास, चार हजार दिया गया, चार हजार, तो चार हजार वन प्लस के आर हमारे पास कितना दिया गया, आर हमारे पास कितना दिया गया क्योंकि पता नहीं है, वही हमें निकालना है। एन कितना दिया गया है, तीन, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो हम क्या करेंगे, इसको यहाँ लाएंगे तो छियालीस तीस पॉइंट पचास और ये चार हजार कहाँ आ जाएगा, नीचे आ जाएगा, बराबर वन प्लस के आर बटे सौ और पावर तीन, तो पॉइंट से तो दो जीरो पॉइंट हो जाएंगे, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब हम क्या करेंगे, पांच से काट लेंगे, देखो पांच अट्ठे चालीस, तीन जीरो, कोई दिक्कत, पांच नेम पैंतालीस, एक बचा, पांच दूनी दस और पांच छक्का तीस और पांच एकम पांच, क्योंकि एक जीरो कटी गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो लिखेंगे कि बयानवे इकसठ बटे आठ हजार, ठीक है, बराबर क्या हो जाएगा, वन प्लस के आर बटे हंड्रेड का होल पावर। अब ये हमें मालूम है, ये कितने का होता है, क्यू इक्कीस का होता है, ये कितने का होता है, बीस का होता है, तीन घातें आ गई, ठीक है। यहाँ क्या हो जाएगा, वन प्लस के आर बटे सौ का तीन। अब कंपेयर कर देंगे, ये बच जाएगा, तो क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अब देखो हमें मालूम पड़ गया ये सेम है, घातें सेम है तो यही रह जाएगा। तो लिखेंगे हम क्या लिखेंगे, इक्कीस बटे बीस, अब घातें अपन लिख लो एक बार, आर बटे सौ, कोई दिक्कत। अब इक्कीस बटे बीस और इधर एक ले आएंगे तो आर बटे सौ बच जाएगा। अब इसमें कर देंगे तो बीस लासा इक्कीस माइनस के बीस बराबर आर बटे सौ, कोई दिक्कत वाली बात। और यहाँ क्या बचा, एक बटे बीस बराबर आर बटे सौ, तो आर बराबर हो जाएगा सौ बटे बीस, तो बीस पंजे सौ, आर बराबर आ गया पांच परसेंट। मगर हमसे पूछा कितना है, कह रहा है कि तिमाही संयुक्त होता है, अगर वार्षिक निकालना होगा तो ये हमारा क्या होगा, तिमाही आ गया। अब वार्षिक के लिए क्या करना पड़ेगा, देखो तो पांच गुणे चार बराबर कितना, पांच चौको बीस परसेंट, ये क्या हो गया, वार्षिक आ गया। और ये किसका आ गया हमारा, तिमाही, ये हमारा क्या आ गया, तिमाही। कोई डाउट हो तिमाही पूछे तो ये बताना, वार्षिक पूछे तो ये बताना, यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो ठीक है, अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, क्योंकि अगला पार्ट नेक्स्ट वीडियो में आएगा।